GST, जिसकी फुल फॉर्म होती है Goods and Service Tax. आखिर हमें GST number लेना अनिवार्य क्यों होता है? तो देखिए, अगर आप कोई ऐसा बिजनेस कर रहे हैं जिसका सालाना turnover 40 lakh से ऊपर है तो वहाँ पर आपको GST number लेने बेहद अनिवार्य है। अब अलग-अलग state में इसकी जो लिमिट है वो अलग-अलग हो सकती है। जिस प्रकार से जो हिल एरिया है जैसे हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, वहाँ पर इसकी लिमिट 20 लाख है। लेकिन अगर आपके पास कोई ऐसा business है जिसमें आप अपने सामान को एक state से दूसरे state में लेकर जाते हैं या फिर कोई ऐसी ऑनलाइन वेबसाइट चला रहे हैं जहां से आप अपने सामान को सेल कर रहे हैं, तो वहां पर आपकी जो इनकम है वो नहीं देखी जाती है। चाहे आप एक दिन में 100 रुपये कमा रहे हैं या फिर एक साल में 100 रुपये कमा रहे हैं, वहाँ पर GST number लेना बेहद अनिवार्य है। अब आपके मन में क्वेश्चन उठ रहा होगा कि आखिर GST number लेने के लिए हमें किन किन डॉक्यूमेंट्स की जरूरत पड़ेगी। तो यहाँ पर सिर्फ 4 डॉक्यूमेंट्स की ही जरूरत पड़ने वाली है। एक तो आधार, दूसरा पैन, तीसरा आपकी फ़ोटो, चौथा जहाँ पर आप business कर रहे हैं वहाँ का एड्रेस प्रूफ। तो GST number लेना बेहद ही ज़्यादा आसान है, जिसे आप घर बैठे ऑनलाइन भी अप्लाई कर सकते हैं और इसके लिए आपको एक रुपये भी अलग से खर्च करने की ज़रूरत नहीं है। आज की video में इसी का पूरा प्रोसेस लाइव डेमो के तौर पे इस video में आपको बताने जा रहा हूं और साथ-साथ में कुछ ऐसी टिप्स भी आपको बताऊंगा जिससे आपका जो GST number है वो आपको तुरंत मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको G S T dot G O V dot in website पर जाना है, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे रहा हूं, आप चाहें तो वहां पर जाकर भी इसे ओपन कर सकते हैं। इसके बाद आपको नीचे जाना है और यहाँ रजिस्टर्ड नाउ पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे। अब मैं आपको बिल्कुल सिंपल और साधारण लैंग्वेज में बता देता हूँ कि अगर आप कोई सामान बेचते हैं, खरीदते हैं, परचेज करते हैं, नॉर्मल business करते हैं, ट्रेडिंग करते हैं, मैन्युफैक्चरिंग करते हैं या फिर ऑनलाइन कोई business करते हैं, तो फर्स्ट वाला ऑप्शन टैक्स पेयर को ही आपको सेलेक्ट करना है। बाकी नीचे जो ऑप्शन दिए गए हैं इनके बारे में कभी मैं आपको दूसरी video बनाऊंगा तो डिटेल से बता दूंगा। तो सबसे पहले आपको टैक्स पेयर पर क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पर आपको अपना state सेलेक्ट करना है, यहाँ पर आपको अपनी डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट करनी है। अब देखिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, legal name of the business. यहाँ पर अगर आप खुद का business कर रहे हैं, आप सिंगल व्यक्ति हैं, तो आपको अपना नाम डालना है और वो नाम आपको यहाँ पर डालना है जो कि आपके पैन कार्ड के अंदर है। अगर proprietor का यहाँ पर केस है तो आपको इंडिविजुअल नाम यहाँ पर डालना है। अगर आप पार्टनर में कोई काम कर रहे हैं तो यहाँ पर पार्टनर फर्म का नाम आएगा और अगर कोई कंपनी है तो यहाँ पर कंपनी का नाम आपको डालना है। इसके बाद यहाँ पर आपको अपने पैन कार्ड नंबर डाल देने हैं। इसके बाद हम नीचे जाएंगे, यहाँ पर आपको अपनी ईमेल आईडी, यहाँ पर मोबाइल नंबर और ये कैप्चा यहाँ पर डाल के आपको प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। जिसके बाद आपके मोबाइल और आपकी ईमेल आईडी पर अलग-अलग ओटीपी आएगा, वो दोनों ही आपको यहाँ पर फिलअप करने हैं। ये डालने के बाद आपको प्रोसीड पर क्लिक करना है।
जिसके बाद आपका फर्स्ट पार्ट यहाँ पर सक्सेसफुल सबमिट हो जाएगा। तो यहाँ पर अभी से फॉर्म कंप्लीट नहीं भरा गया है, यहाँ पर आपको सिर्फ अपने टी आर एन नंबर मिले हैं। आपको या तो स्क्रीनशॉट लेके इसे सेव कर लेना है या फिर आपको इसे किसी भी नोटबुक के अंदर नोट करके रख लेना है। इसके बाद आपको प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको अपने टी आर एन नंबर डालने हैं और यहाँ पर ये कैप्चा आपको डाल देना है। ये दोनों चीज़ डालने के बाद आपको प्रोसीड पर क्लिक करना है। इसके बाद आपके मोबाइल नंबर और आपकी ईमेल आईडी पर एक ओटीपी भेज दिया जाएगा, जो कि दोनों बिल्कुल सेम होंगे, तो वो आपको यहाँ पर डाल देना है और इसके बाद आपको प्रोसीड पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपकी एप्लीकेशन शो होने लगेगी। इस एप्लीकेशन को 50 दिन के अंदर अंदर आपको फिल करना होता है, नहीं तो 50 दिन के बाद ये एक्सपायर हो जाती है और इसका रजिस्ट्रेशन आपको दोबारा से लेकर आपके टी आर एन नंबर जनरेट करने होते हैं। तो हम सीख लेते हैं कैसे इसे आपको फिलअप करना है। इसे फिलअप करने के लिए यहाँ पर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर हमारी पूरी प्रोफाइल खुलकर सामने आ गई है, जिसे हमें वन बाई वन करके यहाँ पर फिलअप करना है। यहाँ पर हमारी प्रोफाइल फ़िलहाल ज़ीरो परसेंट है, जिसे हमें फिल करके हंड्रेड परसेंट तक कर देना है। तो यहाँ पर आपके बिजनेस से संबंधित डिटेल पूछी जाएगी, वो आपको कंप्लीट डालनी है। सबसे पहले ये आपका नाम दिखा देगा, यहाँ पर आपके पैन नंबर दिखा देगा, यहाँ पर आपको अपनी कंपनी का नाम या फिर अगर आपके पास शॉप है तो उस शॉप का नाम आपको डाल देना है। इसके बाद यहाँ पर आपका जो बिजनेस है वो किस प्रकार का है वो आपको सिलेक्ट करना है। जिस प्रकार से पार्टनरशिप में है, प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है या पब्लिक लिमिटेड कंपनी है या पब्लिक सेक्टर का कोई काम है, तो जो भी आप काम करते हैं उसे आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको नीचे जाना है। यहाँ पर ये आपका state दिखा देगा, आप चाहें तो अपनी डिस्ट्रिक्ट को यहाँ पर क्लिक करके चेंज भी कर सकते हैं। इन ऑप्शन को आपको छेड़ने की जरूरत नहीं है। इसके बाद यहाँ पर इस ऑप्शन में आपसे पूछा जाएगा कि आप GST number क्यों लेना चाहते हैं। तो देखिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इसको आपको बिल्कुल गौर से भरना है, तभी आपका GST number आपको तुरंत मिल पाएगा। यहाँ पर अगर आप कोई छोटा मोटा बिजनेस कर रहे हैं, कोई नॉर्मल बिजनेस कर रहे हैं या फिर आप कोई ट्रेडिंग कर रहे हैं, तो आपको वॉलंटरी बेसिक्स पर ही क्लिक करना है। लेकिन अगर आप इसके अलावा कोई भी ऑनलाइन बिजनेस कर रहे हैं, जिस प्रकार से अमेजन से जुड़े हुए हैं या फिर आप फ्लिपकार्ट से जुड़े हुए हैं, तो selling through e commerce portal पर आपको क्लिक करना है। बाकी अदर ऑप्शंस के बारे में कभी मैं आपको दूसरी वीडियो में बता दूंगा। तो फिलहाल हम यहाँ वॉलंटरी बेसिक पर क्लिक कर लेते हैं। इसके बाद यहाँ पर आपने अपना बिजनेस कब स्टार्ट किया था उसकी डेट डाल देनी है। अगर आपने अपने बिजनेस को इस लिस्ट में से कहीं पर भी रजिस्टर्ड किया हुआ है तो उसको आपको सेलेक्ट कर लेना है और उसके रजिस्ट्रेशन नंबर आपको यहाँ पर डाल देने हैं और वो रजिस्ट्रेशन आपने कब किया था वो आपको यहाँ पर डाल देना है और यहाँ पर आपको ऐड पर क्लिक कर देना है। अगर आप मल्टीपल इसे सेलेक्ट करना चाहते हैं, किसी दूसरी जगह, तीसरी जगह, चौथी जगह आपने रजिस्टर किया हुआ है, तो इन सबको वन बाई वन सेलेक्ट करके ऐड पर आपको क्लिक करते जाना है। अगर आपने यहाँ पर कहीं पर भी अपने बिजनेस को रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो इसे आप खाली भी छोड़ सकते हैं। इसके बाद हम नीचे जाएंगे।
जिसके बाद यहाँ पर आपके बिज़नेस का प्रूफ मांगा जाएगा। तो अगर आपने अपने बिज़नेस का रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट बनवाया हुआ है तो यहाँ पर आपको सेलेक्ट कर देना है, और अगर ये नहीं बनवाया हुआ है तो एनी प्रूफ यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है। जिसके बाद वो फाइल आपको पीडीएफ या फिर जेपीजी फॉर्मेट में यहाँ पर सिर्फ एक एमबी के अंदर ही अपलोड करनी है। अगर आपको पीडीएफ जेपीजी बनानी नहीं आती है और जो फाइल का साइज़ है वन एम बी, टू एम बी वो करना नहीं आता है तो आप आई बटन पे या फिर डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं। तो जो भी प्रूफ है उसको आपको यहाँ चूज़ पर क्लिक करके सेलेक्ट कर लेना है, ओपन पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको उसे अपलोड कर देना है। अगर आपकी फ़ाइल गलत अपलोड हो गई है तो यहाँ पर डिलीट करके आप उसे दोबारा भी अपलोड कर सकते हैं। इसके बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पर आपको आपके बिजनेस का जो भी इंचार्ज आपने बनाया है उसकी डिटेल डालनी है, उसका नाम, मिडल नेम, लास्ट नेम, यहाँ पर उसके फादर का नाम, मिडल नेम, लास्ट नेम, यहाँ पर उसकी डेट ऑफ बर्थ, उसका मोबाइल नंबर, उसकी ईमेल आईडी, अगर उसका कोई टेलीफोन नंबर है तो वो आपको डाल देना है। यहाँ पर मेल या फीमेल या फिर अदर है तो वो आपको सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद इसी व्यक्ति का पद आपको यहाँ पर डाल देना है, आपकी कंपनी में किस पद पर ये व्यक्ति है, इसी के आइडेंटिफिकेशन नंबर आपको यहाँ पर डालने हैं, इसी का पैन कार्ड नंबर डालना है, अगर पासपोर्ट नंबर भी है तो वो आपको यहाँ पर डाल देने हैं। पासपोर्ट नंबर डालने ज़्यादा ज़रूरी भी नहीं है। और यहाँ पर आपको अपने proprietor का एड्रेस फिल कर देना है। आप चाहें तो यहाँ पर पिन से ड्रैग एंड ड्रॉप करके भी उसे फिल कर सकते हैं या फिर यहाँ पर आप उसका एड्रेस डाल के भी उसे फिल कर सकते हैं। इसके बाद आपको नीचे जाना है। इसके बाद यहाँ पर आपको अपनी फ़ोटो सेलेक्ट करनी है। आपके पीसी में फ़ोटो रखी हुई है तो चूज़ फाइल पे जाके आपको उसे सेलेक्ट करना है। आप चाहें तो अपने कंप्यूटर या फिर लैपटॉप के वेब कैम के द्वारा भी अपनी फ़ोटो ले सकते हैं। इसके बाद आपको नीचे जाना है और ऑल्सो अथोराइज सिग्नेचर को ऑन कर देना है। अब यहाँ पे आपको ये चीज़ काफ़ी केयरफुली डालनी है। देखिए, अगर आप पार्टनरशिप में कोई बिजनेस कर रहे हैं तो यहाँ पर ऐड न्यू करके आपको अपने पार्टनर का नाम और एड्रेस भी यहाँ पर डालना है। इसके बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। इसके बाद प्राइमरी अथोराइज्ड सिग्नेचर पर आपको टिक मार्क कर देना है। अब इसका मतलब है कि यही वो व्यक्ति है जिसमें आपके बिजनेस के सिग्नेचर चलने वाले हैं। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर नीचे जाकर लेटर ऑफ अथोराइजेशन पर क्लिक करके और जो सिग्नेचर हैं उन्हें चूज फाइल पे क्लिक करके सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। अगर आपके बिजनेस के अंदर कोई अथोराइज्ड रिप्रेजेंटेटिव है तो इसे आपको ऑन कर देना है और उसकी पूरी डिटेल आपको यहाँ पर फिल करनी है। अगर ये नहीं है तो इसे आपको ऑफ ही रहने देना है और सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। और यहाँ पर आपको अपना वो एड्रेस डालना है जहाँ से आप अपना बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं। आप चाहें तो यहाँ पर आप अपना एड्रेस डाल सकते हैं या फिर तो जैसे ही आप इस पिन को उस एरिया में लेके जाएंगे जहाँ पर आपका बिजनेस है और जैसे ही आप इसे छोड़ेंगे तो यहाँ पर आपका एड्रेस दिखा देगा, जिसे आपको कंफर्म कर देना है। कंफर्म करते ही आपको जो एड्रेस है नीचे ऑटोमेटिक आ जाएगा। इसके बाद आपको नीचे जाना है। इसके बाद यहाँ पर आपको वो एरिया सेलेक्ट कर लेना है जिस एरिया के अंदर आपका बिजनेस है। इसके बाद यहाँ पर आपको अपना कमिश्नरी सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आपकी डिवीज़न आ जाएगी, उसे आपको सेलेक्ट कर देना है और यहाँ पर आपकी रेंज आ जाएगी, उसे आपको सेलेक्ट कर देना है। इसके बाद यहाँ पर आपको अपने बिजनेस की ईमेल आईडी डालनी है। कोई टेलीफोन नंबर है तो वो भी डाल सकते हैं, मोबाइल नंबर यहाँ पर डालने हैं, अगर फैक्स नंबर है तो वो आपको यहाँ पर डाल देने हैं। इसके बाद आपको नीचे जाना है। इसके बाद यहाँ पर आपको चूज़ करना है कि जिस ज़मीन पर आप अपना बिजनेस कर रहे हैं वो किस प्रकार की ज़मीन है, आपकी खुद की ज़मीन है, रेंटेड ज़मीन है या फिर किसी के द्वारा आप उसे शेयर कर रहे हैं। ये चीज़ें सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर उसका प्रूफ डालना है। जिस प्रकार से अगर आपकी खुद की है तो आपको इलेक्ट्रिसिटी बिल डाल देना है या फिर लीगल ओनरशिप डॉक्यूमेंट आपको डाल देने हैं। अगर आपके पास प्रॉपर्टी टैक्स रिसिप्ट है तो वो आप डाल सकते हैं। तो प्रूफ के तौर पर कुछ भी आपको एक यहाँ पर सेलेक्ट कर देना है और जो आप सेलेक्ट करेंगे उसको चूज़ फाइल पे क्लिक करके यहाँ पर अपलोड कर देना है और वो फाइल पीडीएफ या फिर जेपीजी इन दो में से एक ही फॉर्मेट में होनी चाहिए और उसका साइज़ 100 केबी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। इसके बाद आपको यहाँ नीचे जाना है और देखिए यहाँ पर पूछा हुआ है कि जो आपका बिजनेस है वो किस प्रकार का है और ये आपको काफ़ी ज़्यादा केयरफुली यहाँ पर सबमिट करना है, क्योंकि इसे अगर आप गलत डाल देंगे तो आपके GST number मिलने में आपको बहुत ज़्यादा परेशानी होगी। तो मैं यहाँ पे आपको प्रेफर करूँगा कि इन सभी को आप बिल्कुल भी सेलेक्ट ना करें। अगर आप फर्स्ट टाइम यहाँ पर अप्लाई कर रहे हैं तो एक या फिर दो चीज़ ही आप सेलेक्ट करें। जिस प्रकार से अगर आप कोई इंपोर्ट या एक्सपोर्ट का काम कर रहे हैं तो इंपोर्ट और एक्सपोर्ट आप सेलेक्ट कर सकते हैं। और यदि आपका कोई ऑफिस है, आप एक जगह बैठकर काम कर रहे हैं तो ऑफिस या सेल ऑफिस इस एक पर ही आप सेलेक्ट कर सकते हैं। या फिर आप कुछ सप्लाई कर रहे हैं तो आपको ओनली सप्लाई पर ही क्लिक करना है, या फिर आप रिटेल बिजनेस कर रहे हैं तो आपको रिटेल पर ही क्लिक करना है। अब काफ़ी सारे लोग यहाँ पर गलती कर देते हैं कि इन सबको सेलेक्ट कर देते हैं। देखिए इससे ये परेशानी होती है कि ये जब एप्लीकेशन आगे जाती है तो मान लीजिए अगर आपने फैक्ट्री मैन्युफैक्चरिंग भी सेलेक्ट कर दिया, इंपोर्ट एक्सपोर्ट भी कर दिया, ऑफिस भी कर दिया, होलसेल बिजनेस भी कर दिया, तो वहाँ पर आप देखिए प्रॉब्लम ये आएगी कि ये सभी चीज़ें आप एक जगह नहीं कर सकते हैं, वहीं पर ऑफिस नहीं कर सकते हैं, वहीं पर आप सेल नहीं कर सकते हैं, वहीं पर फैक्ट्री नहीं बना सकते हैं। तो यहाँ पर आपको काफ़ी ज़्यादा दिक्कत आ सकती है। मैं आपको प्रेफर करूँगा सिर्फ एक ही आप सेलेक्ट करें। हाँ, जब आपका GST number आपके पास बनकर आ जाएगा तो अपडेट कर कर आप इन्हें चेंज कर सकते हैं, बाद में इन्हें आप सेलेक्ट कर सकते हैं, तो वो काफ़ी ज़्यादा ईजी रहेगा। तो यहाँ पर आपको सिर्फ एक ही सेलेक्ट करना है। अगर आपके पास इनके अलावा भी कोई जगह है तो इसे आप ऑन कर सकते हैं, अन्यथा इसे आप बंद ही रहने दीजिए। इसके बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। अगर आपका बिजनेस एक जगह से ज़्यादा जगह पर है तो आपको एडिशनल पैलेस ऑफ बिजनेस वाले ऑप्शंस पर क्लिक करके उसकी भी डिटेल डालनी होगी। तो एक एक करके उन सभी जगह की डिटेल आपको डाल देनी है और उसके बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पर आपको चूज़ करना है कि आपका जो बिजनेस है वो किस प्रकार का है, गुड्स यानी कि कोई चीज़ें या वस्तुएं सप्लाई करता है, या फिर सर्विस यानी कि कोई भी सर्विस यहाँ पर दी जाती है। तो अगर आप गुड्स पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप कोई भी नाम लिख सकते हैं जो आपका बिजनेस है, जिस प्रकार से मैं लिख देता हूँ शूज़। तो यहाँ से शूज़ से रिलेटेड काफ़ी सारी जानकारी आ जाएगी। जो भी आपके बिजनेस को यहाँ पर फिट बैठता है उसको आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर देना है। अगर आपका बिजनेस एक चीज़ की बजाय मल्टीपल काफ़ी सारी चीज़ें प्रोवाइड करवाता है तो उन सबको यहाँ पर सर्च करके एक एक करके आपको नीचे ऐड कर देना है। इसी प्रकार से अगर हम सर्विस पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर भी आपको अपनी सर्विस चूज कर लेनी है। जिस प्रकार से हम कर देते हैं मेल, तो आपको उसे सेलेक्ट कर देना है। इसके अलावा मेल के अलावा अगर और कुछ सर्विस भी आप देते हैं तो वो भी आप यहाँ पर सर्च करके उसे ऐड कर सकते हैं। तो ये ऐड करने के बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। जिसके बाद आपके सामने स्टेट स्पेसिफिकेशन इन्फॉर्मेशन मांगी जाएगी, जिन्हें यहाँ पर डालना अनिवार्य नहीं है। अगर आपके पास है तो आप डाल सकते हैं, अन्यथा इसे आप सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर दीजिए। इसके बाद यहाँ पर ये आपको आधार के द्वारा ऑथेंटिकेशन करने के लिए बोलेगा, यानी कि आधार के द्वारा आपकी इन्फॉर्मेशन को ये वेरीफाई करेगा। अगर आपके पास आधार है तो आपको इसे येस ही रहने देना है, जिसके द्वारा आपकी जो इन्फॉर्मेशन है काफ़ी जल्दी वेरीफाई हो जाती है। तो जिस जिस व्यक्ति की भी डिटेल आपने यहाँ पर डाली है उन सभी को आधार ऑथेंटिकेशन के द्वारा आपको यहाँ पर वेरीफाई कर देना है। तो एक एक करके उन सभी व्यक्ति को आपको यहाँ पर टिक मार्क करना है और सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। जिसके बाद एक मैसेज यहाँ पॉपअप के द्वारा खुलेगा और ये बताएगा कि आपको येस के ऊपर क्लिक करना है। आपके पास मोबाइल या फिर ईमेल के द्वारा ओटीपी आएगा, वो यहाँ पर डाल के आपको आधार ऑथेंटिकेशन कंप्लीट कर देना है। तो यहाँ पर आपको ओके कर देना है। तो यहाँ पर आपको टिक मार्क करना है और एक एक करके उस व्यक्ति को आपको सेलेक्ट करते जाना है जिसका आप ऑथेंटिकेशन यहाँ पर कर रहे हैं, यानी कि जिसे आप वेरीफाई करना चाहते हैं। तो फिलहाल मैंने सिर्फ एक ही नाम डाला है, मैं उसी ही सेलेक्ट कर देता हूँ और उसका जो स्थान है वो भी आपको यहाँ पर डाल देना है। जिसके बाद आपको सबमिट विद ईवीसी पे क्लिक करना है। जिसके बाद आपके मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी पर बिल्कुल सेम ही ओटीपी आएगा। एक जगह से कहीं से भी आप ओटीपी यहाँ पर डाल दीजिए और उसके बाद वैलिडेट ओटीपी पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपका फॉर्म सक्सेसफुल सबमिट हो जाएगा। आपकी ऑथेंटिकेशन वेरीफाई करने के लिए आपकी ईमेल आईडी पर एक मेल भेजा जाएगा, जो कि आपको कुछ इस प्रकार से देखने को मिलेगा। आपको इसे ओपन कर लेना है। जिसके बाद आपको एक लिंक देखने को मिलेगा, आपको इस लिंक पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको अपनी कंसेंट देनी है और यहाँ पर टिक मार्क पर क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ आधार कार्ड पर आपको टिक मार्क करना है। इसके बाद आपको अपने आधार कार्ड नंबर यहाँ पर डाल देने हैं और वैलिडेट आधार नंबर पर क्लिक कर देना है। आपका आधार कार्ड जिस मोबाइल नंबर से कनेक्ट है उस मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को आपको यहाँ पर डालकर वैलिडेट ओटीपी पे क्लिक कर देना है। जिसके बाद यहाँ पर सक्सेस का मैसेज आएगा और आपका आधार ऑथेंटिकेशन सक्सेसफुल हो जाएगा। आपको यहाँ ओके पे क्लिक कर देना है। जिसके बाद आप नीचे जाएंगे तो आप अपने आधार ऑथेंटिकेशन को सक्सेसफुल देख पाएंगे, जहां पर आपका एड्रेस, नाम, मोबाइल नंबर, फोटो सब आप देख सकते हैं। आधार कार्ड नंबर ऑथेंटिकेशन होने के बाद आपका ए आर नंबर यहाँ पर जनरेट हो जाएगा, जिसके द्वारा आप अपनी एप्लीकेशन को यहाँ पर ट्रैक भी कर सकते हैं। इसका मैसेज आपको मेल के द्वारा यहाँ पर मिल जाएगा। ए आर एम नंबर मिलने के बाद आप अपनी एप्लीकेशन को यहाँ पर ट्रैक भी कर सकते हैं। एप्लीकेशन को ट्रैक करने के लिए आपको सर्विस पे जाना है registration पर जाना है, ट्रैक एप्लीकेशन स्टेटस पर क्लिक करना है। यहाँ पर आपको अपने ए आर एन नंबर डालने हैं, यहाँ पर आपको ये कैप्चा डाल देना है। इसके बाद आपको सर्च पर क्लिक कर देना है। यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ कि जो ए आर एन नंबर है ये आपको तुरंत नहीं मिलता है, ये दो से तीन दिन में बाई मेल के द्वारा आपको मिलता है, जिसको डालकर आप यहाँ पर अपनी एप्लीकेशन को ट्रैक कर सकते हैं। काफ़ी बार क्या होता है कि कुछ इन्फॉर्मेशन हमारे द्वारा गलत डल जाती हैं, जिसको ठीक करने के बाद ही हमें ए आर एन नंबर मिलता है। तो ऐसी कंडीशन के अंदर ए आर एन नंबर के मिलने में आपको दो से तीन महीने का समय भी लग सकता है। तो जैसे ही आपको अपना ए आर एन नंबर मिलेगा आप उसको यहाँ पर डालकर ट्रैक कर सकते हैं। तो ए आर एन नंबर डालने के बाद आप सर्च करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर अपनी आपकी एप्लीकेशन की डिटेल आ जाएगी, जिसे आप देख सकते हैं। यहाँ पर आपके एप्लीकेशन का स्टेटस दिखाया हुआ है कि आपकी एप्लीकेशन फ़िलहाल पेंडिंग के अंदर है और ये प्रोसेस के अंदर चल रही है। यहाँ पर आप ये भी चेक कर सकते हैं कि आपकी एप्लीकेशन किस किस कंडीशन में अप्रूव हो सकती है और किस कंडीशन में डिसअप्रूव हो सकती है, जिसे आप यहाँ पर क्लिक करके चेक भी कर सकते हैं। जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो जैसे ही आपकी एप्लीकेशन यहाँ पर अप्रूव हो जाएगी तो आपकी रजिस्ट्रेशन आईडी और पासवर्ड आपको ईमेल कर दिए जाएंगे। जिसके बाद आपको इसी वेबसाइट पे आना है, लॉगिन पे क्लिक करना है। यहाँ पर आपको अपना यूज़र नेम और पासवर्ड डाल देना है और इसके बाद आपको लॉगिन पर क्लिक करना है। लॉगिन पर क्लिक करने के बाद आप अपने GST number की सर्टिफिकेट को डाउनलोड कर पाएंगे। आई होप कि ये वीडियो आपको काफ़ी अच्छे से समझ में आई होगी। फिर भी अगर इससे रिलेटेड आपको कोई भी प्रॉब्लम हो रही है तो हमें कमेंट कीजिए, हम जल्द से जल्द आपके क्वेश्चनों का जवाब देने की कोशिश करेंगे। और अगर आप अपने दोस्तों की हेल्प करना चाहते हैं तो उनके साथ भी इस वीडियो को शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। तो फिर मिलेंगे ऐसी एक यूजफुल वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।